हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत पॉपुलर मेडिसिन Himalaya Rumalaya Gel के बारे में। जी हाँ, हिमालय का रुमालया जेल एक ऐसी आयुर्वेदिक और हर्बल जेल होता है जो कि शरीर में जो अलग अलग प्रकार का जो दर्द होता है, सूजन होता है, उसको दूर करेगा। जी हाँ, अब वो आपका दर्द कमर का हो, पीठ का हो, गर्दन का हो, रीढ़ की हड्डी का हो, जोड़ों का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, या शरीर में और कहीं भी स्पोर्ट्स का इंजरी हो, मांसपेशियों में खिंचाव हो, इन सारे प्रकार के दर्द को दूर करने के लिए रुमालिया जेल अप्लाई किया जाता है और इसका बहुत ही अच्छा असर देखने को मिलता है। तो आज के वीडियो में बात करेंगे हिमालय के रुमालिया जेल के अंदर main salt, main composition, main API क्या क्या मिला होगा, इसका उपयोग कहां कहां देखने को मिलता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, इसका प्रिकॉशन, इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस जेल की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, हिमालय का रुमालिया जेल कंप्लीटली हर्बल और आयुर्वेदिक जेल होता है जिसके अंदर main API, main salt, main composition, जी हाँ दो चीज इंडियन विंटर ग्रीन ऑयल मिला होगा और बोसवेलिया, इन दोनों हर्बल मेडिसिन के द्वारा ये जेल बनाया जाता है। हिमालय ड्रग कंपनी इसके मैन्युफैक्चरर हैं, 30 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और 30 ग्राम के जेल की ट्यूब की कीमत लगभग 100 से 120 के आसपास एमआरपी आती है। डियर, बात करेंगे इसके यूजेस की। जी हाँ, मेनली ये रुमालिया जेल कब, मेनली जो ज्वाइंट में, बोन में पेन होता है उसको दूर करने के लिए दिया जाता है। वेरियस जो आर्थोपेडिक हमारे एलिमेंट होते हैं जहां पे ज्वाइंट वगैरह होता है वहां पे दर्द होता है, सूजन होता है, उसको दूर करेगा। साथ ही साथ पेन और inflammation due to musculoskeletal disorder, जी हाँ मांसपेशियों में खिंचाव हो गया, उसके द्वारा जो पेन हो गया, जो inflammation हो गया, स्प्रेन स्ट्रेन बहुत ज्यादा तनाव हो गया, मोच आ गई, इन सारी समस्याओं को दूर करेगा। साथ ही साथ लोअर बैक पेन, रीढ़ की हड्डी में, बैक में, पीठ में दर्द होता है, गर्दन में, नेक में पेन होता है, कंधे यानी कि शोल्डर में पेन होता है, हिप में पेन होता है, नी ज्वाइंट पे अगर पेन है, मस्कुलर पेन है, मतलब हर प्रकार के बॉडी में जो पेन होता है उस पेन को दूर करने के लिए रुमालिया जेल बहुत ही बेस्ट मेडिसिन मानी जाती है। साथ ही साथ मसल में स्टिफनेस, मांसपेशियों में जब तनाव हो गया, मोच आ गई, खिंचाव हो गया, स्पोर्ट्स के कारण जब इंजरी हो जाती है, वहां पे ये हिमालय का रुमालिया जेल बहुत ही अच्छा असर दिखाता है। साथ ही साथ ओस्टियोआर्थराइटिस से रिलेटेड जो पेन होता है, सर्वाइकल पेन होता है, स्पॉन्डिलोसिस पेन होता है, साइटिका पेन जब बहुत ज्यादा तेज पेन होता है, एकदम बिजली के झटके की तरह आपको बहुत ज्यादा दर्द होता है, इन सारे प्रकार के पेन के लिए ये रुमालिया जेल बहुत ही अच्छा विकल्प माना जाता है। बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, कैसे काम करता है। देखिए जो अलग-अलग कंटेंट इसमें है सबका अलग-अलग रोल है। सबसे पहले बात करेंगे जो इंडियन विंटर ग्रीन, जिसे हम गंधापुरा तैल या गंधापुरा ऑयल भी बोलते हैं, इसके अंदर 98% तक मेथिल सेलिसिलेट होता है, जो कि एक वेल नोन एनाल्जेसिक है। जी हाँ, जो हमारा मेथिल सेलिसिलेट होता है एनाल्जेसिक होता है, दर्द निवारक दवाई होता है, जो कि दर्द को दूर करता है। जब हम टॉपिकली इसे अप्लाई करते हैं, ये पेन को बहुत जल्दी ठीक कर देगा, जो हमारा रूमेटिज्म और साइकियाट्रिक यानी कि जो जोड़ों वगैरह के दर्द में जो पेन हो रहा है उसको दूर कर देगा। बोसवेलिया की बात कर लें तो इसके अंदर antiinflammatory प्रॉपर्टी होती है, साथ ही साथ ये हर्ब ब्लड की सप्लाई को इंप्रूव करेगा। जी हाँ, ब्लड की सप्लाई को ज्वाइंट तक इंप्रूव करेगा, जिससे हमारा जो ब्लड वेसल है अच्छे से डायलेट होके ज्यादा से ज्यादा ब्लड सप्लाई होगी, जो पेन है, जो स्पाज्म है, जो खिंचाव है, जो स्ट्रेन स्प्रेन है, वो सारी समस्या दूर हो जाएगी। तो इस प्रकार से जो गंधापुरा ऑयल और बेसवेलिया अपना अपना रोल प्ले करते हैं और आपके जो पेन inflammation को ठीक कर देते हैं। बात करेंगे कैसे यूज करना है डोज की, तो मेनली एक रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ जेल जहां पे आपका अफेक्टेड एरिया है आपको लेना है, जेंटली मसाज करना है कि स्किन में आपके अच्छे से पेनिट्रेट कर ले। साथ ही साथ इसको दिन में तीन से चार बार अप्लाई करेंगे तो आपका दर्द जल्दी ठीक हो जाएगा, या आपके डॉक्टर जितने समय बोले उतने समय आपको अप्लाई करना है। बात करेंगे इसके प्रिकॉशन की, तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से उससे ज्यादा नहीं लगाएं, बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें, इस्तेमाल करने से पहले इसके लेबल का डायरेक्शन अच्छे से पढ़ें, साथ ही साथ इस्तेमाल करने के बाद अपने हाथों को अवश्य धुलें, साथ ही साथ जहां पे आपने अप्लाई किया है वहां पे रैप ना करें, बैंडेज ना लगाएं या उसको हीट प्रोवाइड ना करें। बात करेंगे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इसे लगाने के बाद थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन यानी कि जहां पे आप लगाओगे थोड़ा सा गर्माहट, जलन फील हो सकता है, रेडनेस हो सकता है, इचिंग की समस्या देखने को मिल सकती है ये, और ये बहुत ही ज्यादा रेयर होती है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका हिमालय का रुमालया जेल। जी हाँ, एक ऐसा जेल जो कि कमर दर्द, पीठ दर्द, गर्दन दर्द, मांसपेशियों में खिंचाव, जोड़ों के दर्द, साथ ही साथ घुटनों के दर्द और भी स्पोर्ट्स की इंजरी के द्वारा जो पेन होता है, inflammation होता है, सूजन होता है, उसको दूर करता है और ये कंप्लीटली आयुर्वेदिक और हर्बल जेल माना जाता है। तो इस जेल की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला जेल किसके बारे में बताएं उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इसी तरीके से हिमालय के और भी जितने टैबलेट आते हैं, सिरप आते हैं, पेस्ट आता है, उसकी जानकारी चाहिए तो इस प्लेलिस्ट को जरूर विजिट कीजिएगा। इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, कुछ वैल्यू मिली हो तो इसे और तक जरूर Share करें। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.